पूरी दुनिया में इस वक्त कोरोना वैक्सीन बनाने और बन चुके वैक्सीन को इमरजेंसी परीक्षण के लिए लागू करने की जद्दोजहद देखी जा रही है। वहीं ब्रिटेन, कनाडा के बाद अब America में फाइजर की कोरोना वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल सकती है। ब्रिटेन, कनाडा के बाद अब America में फाइजर की कोरोना वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल सकती है। जी हाँ, अमेरिकी सरकार के एक सलाहकार पैनल ने फाइजर बायोएनटेक कोरोना वैक्सीन के आपातकालीन स्वीकृति की सिफारिश की है। पैनल ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि टीके का संभावित लाभ इसके जोखिमों को कम कर सकता है। फाइजर ने अमेरिकी सरकार से वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल को लेकर इजाज़त मांगी थी और इस मामले में आठ घंटे की जनसुनवाई हुई। इसके बाद खाद्य औषधि प्रशासन एफडीए के टीके संबंधित जैविक उत्पाद सलाहकार समिति ने फाइजर, उसके जर्मन साथी बायोएनटेक द्वारा विकसित वैक्सीन की सिफारिश करने के लिए वोट दिए। इसके पहले फाइजर की वैक्सीन को ब्रिटेन, बहरीन आपातकालीन इस्तेमाल की अनुमति दे चुके हैं। फाइजर ने भारत सरकार से भी वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल की इजाज़त मांगी है। सरकार की ओर से इस पर विचार किया जा रहा है। हालांकि इस वैक्सीन में भारत के लिहाज से सबसे बड़ी कमी इसके लिए कोल्ड चेन तैयार करने की है। इस वैक्सीन को शून्य से सत्तर डिग्री कम तापमान पर स्टोर किया जाता है और अगर इस वैक्सीन को भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए इजाज़त दी जाती है तो इस वैक्सीन के लिए कोल्ड चेन तैयार करनी होगी। हालांकि ब्रिटेन के बाद अब America ने वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल जाने की बात कही है। हालांकि ये मंजूरी अभी दी नहीं गई है, लेकिन इसके बाद भारत में इस वैक्सीन को लेकर क्या निर्णय लिया जाता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।